इस वीडियो में हम ब्यूटी के सब्जेक्टिव कॉन्सेप्ट को रिवील करेंगे। कुछ ऐसे फीचर्स एंड फंक्शंस जो एक एवरेज face को सिमेट्रिकल और वेल बैलेंस्ड बनाते हैं और इनको करेक्ट करने के टिप्स भी बताऊँगा। जैसे कोई भी शख्स ब्यूटी कंसेप्ट के हिसाब से अपने भाई से बिल्कुल डिफरेंट होता है। आपने कमेंट्स में बताना है कि आपकी शक्ल अपने भाई से कितनी मिलती है। रिसर्च के अकॉर्डिंग एक परफेक्ट face में कुछ ये कॉमन फीचर्स पाए जाते हैं, जो काफ़ी लोगों को पसंद भी होते हैं। एक सिमेट्रिकल और आइडेंटिकल face किसे कहते हैं, इसको मैं बाद में एक्सप्लेन करूँगा। तो इस वीडियो को कंप्लीटली देखने के बाद आपको नॉलेज मिलेगा कि कौन से फेशियल फीचर्स हमें मोस्ट अट्रैक्टिव बनाते हैं। नंबर वन, हम अपने इमोशंस को सैड और हैप्पी सिचुएशन में डिफरेंट जेस्चर और एक्सप्रेशंस के थ्रू एक्सप्रेस करते हैं। कुछ लोगों के फेशियल एक्सप्रेशंस तो अच्छे होते हैं, मगर कुछ लोग अगर कोई face एक्सप्रेशन बनाए तो face ऑनकवर्ड लगता है, जैसे हमारा फोरहेड। क्योंकि अगर एक स्मूथ फोरहेड जिसमें रिंकल्स और धब्बे ना हो तो ऐसे फोरहेड को अट्रैक्टिव समझा जाता है। अगर माथे पर रिंकल हो तो 20 का बंदा 30 का लगता है। कुछ लोग सोचते हैं कि इसका सॉल्यूशन सिर्फ़ सर्जरी होता है, मगर मेरे पास एक ऐसी रेमेडी है जिसका सिर्फ़ दो मिनट मसाज फोरहेड रिंकल को बिल्कुल गायब करेगा, बल्कि पूरे face पर अगर निशान है तो रिमूव होंगे। तो इसी बात पे जरा लाइक भी दबा दें आपने। वन पिंच पिसी हुई फिटकरी और one of teaspoon aloe vera and honey को मिक्स करके पूरे face पर लगाना है। टू मिनट्स मसाज करके तीन मिनट्स बाद वॉश कर लेना है या फिर किसी कॉटन के कपड़े से उतार ले। तो ये रिंकल के अलावा स्किन से दाग धब्बे और पिंपल्स मार्क्स को रिमूव करेगा। इसके अलावा आप इस मसाज से भी अपने फेशियल रिंकल्स को खत्म कर सकोगे। इस मसाज को आपने अपनी मॉर्निंग रूटीन में ऐड करना है और से थ्री मिनट्स लाजमी परफॉर्म करना है। नंबर टू, हमें देखने के साथ साथ हमें ब्यूटीफुल दिखाने में आईज face का एक प्रोमिनेंट पार्ट है। कुछ लोगों की आईज छोटी होती हैं, मगर ब्यूटी के लिहाज से लार्ज आईज को ब्यूटीफुल समझा जाता है। हाँ, आई कलर कोई माने नहीं रखता, जो भी आईज कलर हो, क्योंकि लार्ज आईज face को मोर ओपन और वेलकमिंग दिखाता है। अगर आपकी आईज थोड़ी छोटी हैं तो लार्ज और बिग आईज के लिए यह एक्सरसाइज अपनी फिंगर्स के थ्रू परफॉर्म करनी है। अपनी फिंगर्स से एक मिनट्स डेली करना है। इसका एक और फ़ायदा यह है कि इससे आपका आई विजन ठीक होगा। अगर आपकी आई साइट वीक है और आईज लार्ज और वाइट दिखेंगी इन दो चीजों का तो आपको पता चल गया। मगर आने वाले थर्ड स्टेप और हमारा एक ऐसा फेशियल फीचर जो हमें सबसे ज्यादा अट्रैक्टिव दिखाता है, हमारे face के प्रोपोर्शंस को बैलेंस करने में नोज एक एसेंशियल साइन है। एक स्लिम नोज जो बाकी face के अलावा प्रोपोर्शन में हो तो उसे अट्रैक्टिव समझा जाता है। एक स्ट्रेट और वाइब्रेशन मूवमेंट क्रिएट करते हुए इसको थ्री मेन पॉइंट है और यह अट्रैक्टिव face का आइडेंटिकल नोज अट्रैक्टिव face का साइन है। मोटे नोज को स्लिम और शार्प करने के लिए आपने एक एक्सरसाइज को डेली रूटीन में ऐड करना है, जो आपको इस वीडियो में मिलेगी। अभी डिस्क्रिप्शन में जाकर ये वीडियो देख सकते हैं। नंबर फोर, अगर हम मोटापे या face की बात करें तो ज्यादा मोटापा face से ही लगता है।
एक और बात के मॉडल सिर्फ़ अपनी चीक्स को फिक्स करने के लिए बहुत मेहनत करते हैं और एक्सरसाइज करते हैं, डाइट करते हैं। तो चीक्स फैट को कम करने के लिए, ताकि face एक एक्टर की तरह कैरेक्ट लगे तो आपने ये एक्सरसाइज डेली फाइव मिनट करनी है। इससे आप चीक्स को होलो चीक्स में कन्वर्ट कर सकते आज इन वीडियो हो। इसके बाद एक लार्ज face के साथ face शेप को चेंज कर सकते हो। नंबर फाइव अगर आप इस face को देखें तो बताएँ कि क्या बार बार इस face को देखने को दिल करता है या नहीं। अगर नहीं तो आप खुद समझ सकते हो कि शार्प जॉलाइन face को कितना अट्रैक्टिव दिखाती है। चिन्ह के नीचे फैट जमा रहता है और वक्त के साथ ये face नेक ब्यूटी को खराब करता है। इसके लिए आपने इस जॉ लाइन एक्सरसाइज को डेली परफॉर्म करना है। सुबह या शाम बेस्ट टाइम है। सिर्फ़ टू या थ्री मिनट्स की एक्सरसाइज से आप एक परफेक्ट जॉ लाइन ऑन कर सकते हो। नंबर सिक्स, हम चाहे जितने एक्सपेंसिव कपड़े पहन लें, अगर आपका face छोटा है तो हमारी लुक्स कम होती है। एज कंपेयर टू वाइड और लॉन्ग face के आई मीन के शॉर्ट चिन। अगर आपकी चिन जेनेटिकली शॉर्ट है तो इसका अला सिर्फ़ सर्जरी है।
हाँ अगर face फैट की वजह से चिन छोटी दिखती है तो आपने इस एक्सरसाइज को डेली फाइव मिनट लाजमी परफॉर्म करना है। इससे आपकी चिन मस्कुलर दिखेगी। नंबर सेवन, एक अट्रैक्टिव face के साइन में फुलर लिप्स, जो कि फुल और प्लम्स हो, इनको भी ब्यूटीफुल समझा जाता है। हमारे बॉटम लिप्स टॉप लिप्स से थोड़ा लार्ज होते हैं। हाँ एक और बात कि थिन लिप्स भी face लुक्स को खराब करती हैं। अगर औरतों की लिप्स थिन हो तो इन पर लिपस्टिक नहीं लगती। तो प्लम्प लिप्स के लिए आपने डेली इस एक्सरसाइज को परफॉर्म करना है। इससे लिप्स लाइन इंप्रूव होगी और लिप्स प्लम्प दिखेंगे। नंबर एट, कुछ लोगों के कान बहुत बड़े दिखते हैं। ये कुछ लोगों की जेनेटिक्स में होता है। अगर पेरेंट्स जैसे हो वैसे ही बच्चे दिखते हैं। तो बड़े कानों को फिक्स करने के लिए कंप्लीट गाइड वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाके आप देख सकते हो। इसमें आप सीख सकोगे कि आप आपने अपने बिग ईयर्स को कैसे फिक्स करना है। Number nine, well contoured neck एक वेल डिफाइंड और काउंटर्ड नेक ब्यूटी और ग्रेस का साइन समझा जाता है, क्योंकि नेक face के साथ अटैच होती है। और अगर नेक मस्कुलर ना हो, पतली हो तो face शेप भी खराब दिखती है। इसके लिए आपने इस नेक एक्सरसाइज की हेल्प से अपने नेक को मस्कुलर और ग्रेसफुल बनाना है। इस एक्सरसाइज को सुबह टाइम या शाम टाइम आप कर सकते हो। नंबर टेन, एक स्मूथ क्लियर स्किन टोन को भी साइन ऑफ ब्यूटी समझा जाता है। आपकी स्किन का कलर जो भी हो, बस आपने स्किन को अच्छा और हेल्दी एंड सॉफ्ट बनाना है, जिसके लिए आप मेरी काफ़ी वीडियोस देख सकते हो। सच बात यह है कि face ब्यूटी एक सब्जेक्टिव टॉपिक है। कोई ब्यूटीफुल होता है तो कोई एवरेज होता है। तो ये दस ऐसे फेशियल फीचर्स हैं जो जनरली खूबसूरत एंड अट्रैक्ट लोगों में देखे जा सकते हैं। आई होप कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। Thanks for watching. Subscribe me please.